नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel GYANGANGAALOK पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं rajshree yojana 2022-23 के लिए आवेदन आप कैसे करेंगे shaladarpan पोर्टल के माध्यम से, राजश्री पोर्टल के माध्यम से। ये योजना राज्य सरकार द्वारा केवल बालिकाओं के लिए प्रारंभ की गई है, जिसके तहत बालिका को बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण करने तक पचास हज़ार रुपये की राशि छः किस्तों में प्रदान की जाती है, जिसकी प्रथम दो किस्तें में से एक किस्त उसके जन्म पर, दूसरी किस्त उसके टीकाकरण होने पर यानी एक साल होने पर, और तीसरी किस्त उसकी प्रथम कक्षा में प्रवेश लेने पर दी जाती है। इस योजना के लिए क्या-क्या शर्तें हैं, आवेदन कैसे करेंगे, आवेदन करने से पूर्व shaladarpan पोर्टल पर क्या-क्या बदलाव करने हैं, वो समस्त जानकारी मैं आपको इस वीडियो में प्रदान करूंगा। आपसे निवेदन है कि यदि आपने इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। राजश्री योजना का आवेदन करें उससे पहले हमें कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने होते हैं। उसमें से सबसे पहला कार्य है incharge maping का, जो कि विद्यालय लॉगिन से होगा। विद्यालय लॉगिन से incharge maping करने के लिए आपको आपके विद्यालय के shaladarpan पोर्टल पर लॉगिन करना होगा। चलिए हम लॉगिन करते हैं। हम आईडी और पासवर्ड डालकर और कैप्चा कोड इंसर्ट करके, जो मैंने यहाँ प्रवेश करवा दिया है कैप्चा कोड, लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आप डैशबोर्ड पर पहुँच जाएंगे। जो विद्यालय के shaladarpan पोर्टल का डैशबोर्ड है उस पर आपको सबसे पहले कुछ सूचनाओं को चेक करना है। यदि वो कंप्लीटेड हैं तब आप डायरेक्ट आवेदन कर सकते हैं, लेकिन यदि वो कंप्लीटेड नहीं है तो आपको उन्हें पहले पूरा करना होगा। सबसे पहले हम चलते हैं कार्मिक टैब में। कार्मिक टैब में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा वर्क इंचार्ज का। वर्क इंचार्ज का जो टैब है ये आपको दिखाई दे रहा है। इस वर्क इंचार्ज के टैब को आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद में इसको प्रेस करना है। यहाँ हम इसको प्रेस करते हैं तो आप इस पोर्टल पर पहुंच जाएंगे, पोर्टल के उस भाग पर पहुंच जाएंगे जहां से इंचार्ज नियुक्त किया जाता है। यहां आपको नीचे विद्यालय में बनाए गए इंचार्ज की सूची दिखाई देगी। जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, मेरे विद्यालय में हमने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का इंचार्ज बना रखा है, प्री मैट्रिक का इंचार्ज बना रखा है, राजश्री योजना का इंचार्ज बना रखा है। राजश्री योजना के तीन तीन इंचार्ज हैं, तो वो तीन तीन इंचार्ज क्यों दिखाई दे रहे हैं वो आपको मैं बता देता हूँ। ये जो नीचे पाँचवें नंबर पर है वो डीएक्टिवेट है, यानी पहले थे उनको हटा दिया गया है। फिर दूसरे इंचार्ज बनाए गए उनको भी डीएक्टिवेट कर दिया गया, और तीसरे जो इंचार्ज है उनके आगे आपको लिखा हुआ मिलेगा एक्टिवेट, यानी वर्तमान में ये जो नाम आपको दिखाई दे रहा है, मैंने ब्लर कर रखा है उसको, तो ये इस समय वर्तमान में इंचार्ज हैं। और यहाँ पर जब तक आप incharge maping नहीं करेंगे तब तक आप राजश्री योजना के लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे। यदि आपके यहाँ राजश्री योजना का इंचार्ज नहीं बनाया गया है तो पहले आप राजश्री योजना के लिए incharge maping का कार्य करें। incharge maping करने के लिए आपको करना क्या है वो आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ से सेलेक्ट रोल करना है। सेलेक्ट रोल में जाकर आपको राजश्री इंचार्ज सेलेक्ट करना है और यहाँ से कार्मिकों की सूची आपको दिखाई देगी। इस सूची में से आपको नाम सेलेक्ट कर लेना है जिसको भी आपको इंचार्ज बनाना है। उसका नाम सेलेक्ट करने के बाद में ऐड बटन पर आपको क्लिक कर देना है, और यदि पहले से बना हुआ है तो बनाने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ से ही आप राजश्री योजना का इंचार्ज बना सकते हैं, यहीं से आप प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप का इंचार्ज बना सकते हैं, यहीं से आप पोस्ट मैट्रिक का इंचार्ज बना सकते हैं। आपको यहाँ से जो सूची दिखाई देगी उसमें से नाम सेलेक्ट करना है जिसको आप बनाना चाहते हैं और ऐड बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही ऐड बटन पर आप क्लिक करेंगे सूची में नीचे नाम आपको प्रदर्शित होने लग जाएगा और वहाँ आप देखेंगे तो एक्टिव दिखाई देगा। जिसको भी आपने इंचार्ज बनाया है उसके नाम के आगे एक्टिव दिखाई देगा और जिसको आपने हटाया है उसके नाम के आगे डीएक्टिवेट मिल जाएगा। तो ये करने के बाद आपको आगे क्या करना है, विद्यार्थी टैब में जाना है। विद्यार्थी टैब में जाने के बाद यहाँ पर आपको कक्षा में आपका जो नामांकन है वो देखना है कक्षा एक में, क्योंकि ये योजना कक्षा एक के विद्यार्थियों के लिए है। कक्षा एक में जो विद्यार्थी हैं उनकी सूची आपको देखनी है, उसमें कितने विद्यार्थी हैं। अब यहाँ से हम सेशन सेलेक्ट करेंगे बाईस तेईस, कक्षा सेलेक्ट कर लेंगे एक और सेक्शन सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपके विद्यालय में सेक्शन चल रहे हैं वो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जैसे आप इस पर शो पर क्लिक करेंगे तो आपको विद्यार्थियों की सूची दिखाई देने लगेगी। इस सूची के अंदर आपको विद्यार्थियों की कुल संख्या दिखाई देगी। जैसे मेरे कक्षा एक के में आठ विद्यार्थी हैं और यहाँ पर उनका एसआर नंबर दिखाई देगा। एसआर नंबर के बाद में आपको इस जगह पर विद्यार्थी का नाम दिखाई देगा।
और इस जगह पर फादर्स नेम दिखाई देगा। ये आपको फादर्स नेम है, मैंने ब्लर किया हुआ है। यहाँ पर मदर्स का नाम दिखाई देगा, यहाँ कास्ट कैटेगरी दिखाई देगी और यहाँ पर जेंडर दिखाई देगा। आपको ये ध्यान रखना है कि ये लड़कियों को ही मिलता है, इसलिए अगर गर्ल है तो उसको मिलेगा और बॉय है तो नहीं मिलेगा। और यहाँ पर एक डेट ऑफ बर्थ का कॉलम है जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। ये डेट ऑफ बर्थ का कॉलम भी आपको चेक करना है कि उसमें डेट ऑफ बर्थ क्या दी हुई है। आपको मैं बता दूं कि राजश्री योजना के लिए पात्र जो बालिका है उसकी जन्म की जो तिथि है वो 1 जून 2016 के पश्चात होनी चाहिए, 1 जून 2016 या उसके पश्चात की होनी चाहिए। उससे पहले अगर उसका जन्म है तो वो इस योजना के लिए पात्र नहीं है। ये सूची देखने के बाद पहले आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें कि कौन-कौन सी बालिकाएं हैं। पहले तो बालिकाओं को मिलता है, इसलिए बालिकाओं को का ध्यान रखना है। और दूसरी, उनकी जन्मतिथि 1 जून 2016 के बाद की जिनकी भी जन्मतिथि है वो राजश्री योजना के लिए पात्र होंगी। तो आपको यहाँ से संख्या मालूम चल जाएगी। अब ये करने के बाद जब आपको ये पता चल जाए कि मेरे यहाँ पात्र अभ्यर्थी कितने हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, विद्यार्थियों के प्रपत्र 9 में जाना है और विद्यार्थियों के प्रपत्र 9 में जाकर उनके सभी प्रपत्रों को भरना है। जब तक प्रपत्र 9 नहीं भरेंगे तब तक आप आवेदन न करें। तो आप वापस विद्यार्थी टैब में जाएं और विद्यार्थी विवरण प्रविष्टि को चेक करें और जिनके प्रपत्र 9 भरे हुए होंगे उनके नाम के आगे ग्रीन सिग्नल होंगे और जिनके प्रपत्र 9 नहीं भरे हुए होंगे उनके नाम के आगे रेड सिग्नल होंगे। ये पहचान है प्रपत्र 9 किनका भरा हुआ है किनका नहीं भरा हुआ है। जैसे हम गो बटन पर प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है कि मेरे यहाँ सभी विद्यार्थियों का प्रपत्र 9 भरा हुआ है। आप सभी विद्यार्थियों का पहले प्रपत्र 9 भर लें। इतना काम करने के बाद आप यहाँ पर पहुँचें, आपका यहाँ से काम समाप्त हो गया और यहाँ से काम समाप्त होने के बाद आपको यहाँ से लॉग आउट कर लेना है। लॉग आउट करने के बाद आपको राजश्री योजना के लिए आवेदन कहाँ से करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे ही आप लॉग आउट करके बाहर आएंगे आप पुनः पुराने वाले टैब पर आ जाएंगे जहाँ से आपने विद्यालय के लिए लॉगिन किया था। अब आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे जब आएंगे आप तो आपको यहाँ पर बहुत सारे टैब स्क्रॉल करते हुए दिखाई देंगे।
ये देखिए, ये जो क्षेत्र है जहाँ पर ये टैब दिखाई दे रहे हैं आपको, इस वाले क्षेत्र के अंदर ये स्क्रॉल करते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको, इस वाले जोन के अंदर आपको देखना है और यहाँ पर आपको देखना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। जब इसको आप आगे पीछे करेंगे तो यहाँ पर इस जगह आपको राजश्री योजना के लिए टैब दिखाई देगा। ये देखिए राजश्री योजना का टैब है। इस राजश्री योजना के टैब पर आपको क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और जैसे ही क्लिक करूँगा तो मैं राजश्री योजना के पोर्टल पर चला जाऊँगा। तो राजश्री योजना का पोर्टल आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। यहाँ पर आपको राजश्री इंचार्ज के रूप में लॉगिन करना है और राजश्री इंचार्ज आपने जिसको बनाया था उसका जो स्टाफ विंडो आईडी है वो आपको यहाँ इंसर्ट करना है। इस जगह पर स्टाफ विंडो की आईडी इंसर्ट करनी है और इस जगह पर स्टाफ विंडो का पासवर्ड इंसर्ट करना है और ऊपर वाले कॉलम में विद्यालय का जो shaladarpan आईडी है वो इंसर्ट करना है। वो इंसर्ट करने के बाद मैं आपको वापस बता देता हूँ, सबसे ऊपर विद्यालय के shaladarpan का आईडी, दूसरे नंबर पर जिसको आपने राजश्री योजना का इंचार्ज बनाया है उसकी स्टाफ विंडो की आईडी और तीसरे नंबर पर यहाँ पर स्टाफ विंडो का पासवर्ड इंसर्ट करके यहाँ पर कैप्चा कोड इंसर्ट करना है और लॉगिन बटन को प्रेस कर देना है। लॉगिन बटन को प्रेस करने के बाद आप राजश्री योजना के पोर्टल पर लॉगिन कर जाएंगे। यहाँ पर मैंने लॉगिन आईडी पासवर्ड सब इंसर्ट कर दिए हैं, आपको ऊपर नहीं दिखाई दे रहा होगा, मैंने ब्लर किया हुआ है। और जब जब हम लॉगिन करेंगे, लॉगिन बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये बता रहा है कैप्चा कोड इंसर्टेड गलत है, तो मैं कैप्चा कोड को वापस सही डालता हूँ। मैंने कैप्चा कोड वापस सही डालकर लॉगिन कर दिया। अब लॉगिन करने के बाद आपको इस प्रकार का एक डैशबोर्ड दिखाई देगा जो कि राजश्री योजना का डैशबोर्ड है। यहाँ पर आपको सेलेक्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इस सेलेक्ट के ऑप्शन में से आपको सत्र सेलेक्ट करना है बाईस तेईस और सबमिट के बटन को प्रेस कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के बटन को प्रेस करेंगे आपके सामने इस प्रकार से एक नई विंडो खुलेगी जहां ऊपर लिखा हुआ है click to view dashboard count और यहाँ पर आपको दिखाई देगा राजश्री योजना की विज्ञप्ति। आप यहाँ से विज्ञप्ति को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से आप जितने भी आपके कक्षा एक में और कक्षा दो में पात्र अभ्यर्थी हैं, कक्षा दो में पात्र अभ्यर्थी वो होंगे जिनको पिछले साल गलती से आवेदन नहीं हुआ या उनके आवेदनों में कोई कमी थी, वो भी काउंट में आएंगे।
तो आप यहाँ देख रहे हैं कि दो टैब दिखाई दे रहे हैं आपको, click to view dashboard count और मुख्यमंत्री राजश्री योजना की विज्ञप्ति। अब आपको यहाँ पर click to view dashboard count पर क्लिक करना है। Click to view dashboard count पर आपको यहाँ दिखाई दे रहा है कि मैंने मेरे विद्यालय में सात अभ्यर्थी हैं जो कि इस योजना के पात्र हैं। उसमें से मैंने दो का आवेदन कर दिया है, अभी वो कंप्लीट नहीं हुए हैं तो वो यहाँ पर दिखा रहा है। अब रिमेनिंग कितने बच्चे हैं, पाँच बता रहा है। ये डैशबोर्ड में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Total application locked by school, मैंने अभी कोई भी एप्लीकेशन लॉक नहीं की है। मैंने आपको बताया कि अभी तक मेरा कोई आवेदन पूरा नहीं हुआ है। और total application locked by PO वो भी जीरो है, क्योंकि विद्यालय से लॉक नहीं हुआ तो पीओ से लॉक होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। और total application rejected by PO ये भी अभी जीरो शो कर रहा है। अब आपको यहाँ पर ये डैशबोर्ड काउंट देखने के बाद आपको यहाँ जाना है स्टूडेंट फॉर्म्स के ऊपर। आप स्टूडेंट फॉर्म पर क्लिक करेंगे। स्टूडेंट फॉर्म पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देख लीजिए कक्षा एक के चार अभ्यर्थी पात्र हैं और कक्षा दो के तीन अभ्यर्थी, क्योंकि इन तीन आवेदनों को पिछले साल इनके दस्तावेजों में कमी थी इसलिए हमने इनका आवेदन नहीं किया, इसलिए तीन तो पिछले साल के हैं और चार इस साल के हैं जो प्राथमिक विद्यालय में प्राथमिक कक्षा में प्रवेश जिन्होंने लिया है। यहाँ पर आने के बाद आपको इस संख्या पर क्लिक करना है। जैसे आप इस संख्या पर क्लिक करेंगे आपको सभी चार पात्र अभ्यर्थियों की सूची दिखाई देने लग जाएगी। अब मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ। मैंने जैसे ही यहाँ पर क्लिक किया तो आप देखेंगे नीचे आपको अभ्यर्थियों की सूची दिखाई देने लगेगी। अभ्यर्थियों की सूची में ये देखिए चार अभ्यर्थी हैं जो कक्षा एक के हैं, जिनका इनिशियल लेटर आपको दिखाई दे रहा होगा, बाकी नाम मैंने हाइड कर दिया है। एसआर नंबर यहाँ हाइड है। अब यहाँ पर से दो फॉर्म मैंने आवेदन कर रखे हैं, क्योंकि मेरे पास इनकी ही जानकारी थी, इनकी सूचनाएं थी, तो ये आवेदन के पात्र थे, इनका आवेदन मैंने प्रारंभ कर दिया है। तो भी अभी इनकी पूरी सूचनाएं मेरे पास उपलब्ध नहीं थी, इसलिए अभी आवेदन कंप्लीट नहीं हुआ है। मैं आपको इन्हीं दो की वापस करके दिखाता हूँ, मैं से किसी एक की भी आपको करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ से इसको पहले डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करूँगा तो मेरे आवेदनों की संख्या यहाँ पर मिल जाएगी, एप्लीकेशन डिलीटेड सक्सेसफुली। अब मैं इसको वापस भरने के लिए क्या करूँगा, व्यू एंड फिल पर मुझे क्लिक करना है। व्यू एंड फिल पर जब मैं क्लिक करूँगा तो व्यू एंड फिल पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एप्लीकेशन की बेसिक इन्फॉर्मेशन एप्लीकेंट की यहाँ दिखाई देगी। यहाँ पर उसका नाम दिखाई देगा इस जगह पर, और यहाँ पर आपको उसकी माता का नाम दिखाई देगा, यहाँ पर उसका एसआर नंबर दिखाई देगा, यहाँ उसकी डेट ऑफ बर्थ आपको दिखाई दे रही होगी, और यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर दिखाई देगा, और ये डेट ऑफ एडमिशन है। यहाँ आप देखेंगे तो एक विशेष चीज़ दिखाई दे रही है, मैं आपको दिखा दूँ। P C T S I D, P C T S I D के बाहर लिखा हुआ है नॉट अपडेटेड येट, यानी अभी इसकी P C T S I D आपके पोर्टल पर अपडेटेड नहीं है। P C T S I D मैं आपको बता दूं क्या है। पी का मतलब है प्रेगनेंसी, सी का मतलब है चाइल्ड, टी का मतलब tracking system. Pregnancy child tracking system की जो आईडी है वो जच्चा बच्चा कार्ड के ऊपर होती है। जिन माताओं के बच्चों का जन्म राजकीय चिकित्सालयों में या मान्यता प्राप्त चिकित्सालयों में होता है, उनकी ट्रैकिंग के लिए आईडी बनाई जाती है, और इस योजना का लाभ भी उन्हीं को मिलता है जिनका जिनका प्रसव राजकीय चिकित्सालयों में या मान्यता प्राप्त चिकित्सालयों में होता है। यदि बच्चे का जन्म घर पर हुआ है तो उसको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। अब नीचे आएंगे हम, तो नीचे आने के बाद देखिए क्या विवरण दिखाई दे रहा है। नीचे आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर कि स्क्रॉल डाउन करके जब हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर हमें PCTS ID प्राप्त करने के तरीके बताए गए हैं। Proceed further for verify your PCTS ID, और PCTS ID के लिए यदि आपके पास PCTS ID है तब डायरेक्ट यहाँ पर उसकी एंट्री कर सकते हैं, और यदि नहीं है तो आप यहाँ से गेट PCTS ID पर क्लिक करें। यदि आपके पास जच्चा बच्चा कार्ड है तो PCTS ID को प्राप्त करने के लिए आप गेट PCTS ID पर क्लिक करेंगे। गेट PCTS ID पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, by mother's Jan Aadhaar number, by mother's Aadhaar number, by mother's mobile number. मैं आपको यहाँ पर पहले मोबाइल नंबर सर्च करके दिखाता हूँ। यदि मोबाइल नंबर से सर्च नहीं होगा तब हम इन दोनों में से किसी और ऑप्शन का चयन करेंगे, क्योंकि मदर का मोबाइल नंबर आपको shaladarpan पोर्टल पर मिल जाएगा। अगर उस नंबर से सर्च नहीं होता है तब हम मदर के जनाधार नंबर से और आधार नंबर से सर्च करेंगे। तो सबसे सरल प्रक्रिया को हम अपनाते हैं। सबसे पहले मदर के मोबाइल नंबर से सर्च करने का प्रयास करते हैं। रेडियो बटन पर क्लिक करेंगे। रेडियो बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मदर का मोबाइल नंबर प्रविष्ट करवाना है। मदर का मोबाइल नंबर यहाँ पर प्रविष्ट करवाने के बाद में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। डेट ऑफ बर्थ आपको shaladarpan पोर्टल से उठानी है। shaladarpan पोर्टल पर जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपने प्रविष्ट की होगी उसके जन्म प्रमाण पत्र से, तो वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डलेगी और यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करते हैं।
यहाँ पर मैंने मदर का मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है और यहाँ पर बच्चे की डेट ऑफ बर्थ एंटर कर दी है और गेट पीसीटीएस डेटा पर हम, हम जब क्लिक करेंगे तो देखिए क्या होता है। गेट पीसीटीएस डाटा पर जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक मैसेज मिल रहा होगा या आप दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर पीसीटीएस रिकॉर्ड फाउंड, यानी इस बालिका का पीसीटीएस रिकॉर्ड आपको मिल चुका है, आपने सही मोबाइल नंबर प्रविष्ट करवाया है तभी उसका पीसीटीएस डाटा आपको मिला है। यहाँ पर ओके के बटन को हम क्लिक कर देंगे। ओके के बटन को प्रेस करने के बाद आपके समक्ष ऐसी स्क्रीन आ जाएगी जिसमें आपको यहाँ पर बालिका का नाम, यहाँ पर मदर का नाम, यहाँ पर उसका एसआर नंबर, यहाँ पर उसके पिता का नाम, यानी उसकी पूरी डिटेल दिखाई देगी। लेकिन एक जो महत्वपूर्ण डिटेल है वो आपको यहाँ नहीं दिखाई देगी और वो है ये वाली जहाँ लिखा हुआ है नोट अपडेटेड येट, और ये डिटेल है PCTS ID की। PCTS ID का फुल फॉर्म दिया हुआ है, आपको यहाँ दिखाई देगा pregnancy child tracking health service, यानी ये आईडी अभी आपके shaladarpan पोर्टल पर उपलब्ध नहीं है। इसको प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना है, चलिए मैं आपको वो बताता हूँ। इसके लिए आपको करना क्या है, इसको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर बालिका का चाइल्ड आईडी, जिसको हम PCTS ID बोलते हैं, उसकी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये देखिए, ये रही डिटेल। और आगे जाएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट डेट, यानी इस बालिका को इस योजना की फर्स्ट इंस्टॉलमेंट मिल चुकी है, उसकी तारीख है 17 अप्रैल 2019 और इसको द्वितीय किस्त का भुगतान भी हो चुका है जिसकी तारीख है 2 दिसंबर 2019। यहाँ पर बालिका की मदर का नाम आ जाएगा, जो आप अपने रिकॉर्ड से मिला लें क्या ये वही बालिका है जिसकी मदर का नाम यहाँ दिया हुआ है। यहाँ पर बालिका के पिता का नाम आ जाएगा, यहाँ पर बालिका का मदर का आधार नंबर और मदर का जनाधार नंबर यहाँ पर प्रदर्शित हो, होने लग जाएगा। अब यहाँ पर उनका मोबाइल नंबर आ गया। जब सारी डिटेल मिल जाए, इसका मतलब हम, हमने जिस बालिका का मोबाइल नंबर डाला है ये वही बालिका है जिसको इसका लाभ मिलना है। यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ दिखाई दे रहा है लाइव बर्थ काउंट। इस योजना का मुख्य बिंदु है ये लाइव बर्थ काउंट में यहाँ पर दिखा रहा है इसका कि दो बालक हैं इसके घर में, और इस योजना की शर्त यही है कि इस योजना में तीसरी किस्त का भुगतान तभी होगा जब उस बालिका के घर में जीवित बच्चों की संख्या दो हो।
दो से अधिक होने पर उनको तीसरी किस्त का भुगतान नहीं होगा। प्रथम दो किस्तें सभी बालक बालिकाओं को मिलेंगी, लेकिन तीसरी किस्त का भुगतान तभी होगा जब बालिका के घर में जीवित संतानों की संख्या दो हो या दो से कम हो। दो से अधिक होने पर, जीवित संतानों की संख्या दो से अधिक होने पर इस योजना का लाभ आगे नहीं मिल पाएगा, केवल दो किस्तों पर आकर वो लाभ रुक जाएगा। तो यहाँ पर ये बालिका इस शर्त को पूरा कर रही है, इसका मतलब इस तीसरी किस्त के लिए पात्र बालिका है। अब हम स्क्रॉल डाउन करके जब नीचे आते हैं, यहाँ देखने के बाद कि यहाँ पर बर्थ काउंट में दो है, अर्थात ये बालिका पात्र है, तो नीचे आपको जनाधार आईडी परिवार पहचान संख्या दिखाई देगी जिस पे स्टार मार्क लगा हुआ है, यानी ये सूचना आपको आवश्यक रूप से भरनी है। ये जैसे ही आप पीसीटी आईडी गेट करेंगे तो आपको ये सूचना अपने आप भर जाएगी। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जनाधार मेंबर आईडी यानी विद्यार्थी की जो जनाधार संख्या है वो यहाँ पर ब्लैंक आ रही है। आपको क्या करना है, विद्यार्थी की जनाधार संख्या प्राप्त करने के लिए आपको यहाँ पर click here to Janadhar detail पर क्लिक करना है या उसके जनाधार कार्ड से मेंबर आईडी यहाँ पर डाल सकते हैं। जनाधार कार्ड जो उसके माता का है उसके जनाधार कार्ड से यहाँ पर उसकी डिटेल यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर मान लीजिए जनाधार कार्ड नहीं है तो आप यहाँ पर click here to Janadhar detail पर क्लिक करेंगे। उससे पहले यहाँ से माता के जनाधार को कॉपी कर लेंगे। ये मैंने कॉपी कर लिया, मैंने आधा पोर्शन ब्लर कर रखा है क्योंकि सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होती है ये, इसलिए यहाँ पर इसको ब्लर कर दिया है। अब यहाँ पर कॉपी करने के बाद click here to know Janadhar details पर क्लिक करेंगे। हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको वो जनाधार नंबर डालना है जो मैंने वहाँ से कॉपी किया है। अब मैं देखिए यहाँ पर वो जनाधार आईडी यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ये मैंने यहाँ पर जनाधार आईडी पेस्ट कर दी है जिसका कुछ भाग आपको दिखाई दे रहा है, बाकी ब्लर है। यहाँ पर जैसे जनाधार आईडी एंटर करने के बाद गेट जनाधार डाटा पर हम क्लिक करेंगे। गेट जनाधार डाटा पर जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पूरे परिवार की जनाधार आईडी प्रदर्शित होने लग जाएगी। जैसे हमारे रिकॉर्ड के अनुसार हम इस बालिका का भर रहे हैं तो ये इस बालिका का जो रिकॉर्ड है यहाँ से हम, ये वो बालिका है जिसका हम आवेदन कर रहे हैं और उसकी मेंबर आईडी यहाँ पर जिसको व्यक्तिगत पहचान संख्या बोलते हैं उसके सम, सामने वाले कॉलम से हम यहाँ पर कॉपी कर लेंगे। यहाँ से हमने इसको कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद में ले जाकर वहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। कॉपी और पेस्ट आप आसानी से कर सकते हैं। अब हम वापस वहाँ पर आ चुके हैं, यहाँ पर लाकर हम इसको पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद में कंफर्म पीसीटीएस ऑथेंटिकेशन जनाधार, इस पर हम क्लिक करेंगे।
और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको मैसेज दिखाई देगा रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली, यानी आपका रिकॉर्ड मैच कर गया है। और जहां पर PCTS ID पहले लिखा हुआ था येट नॉट अपडेटेड, वहां पर ये PCTS ID updated आपको दिखाई देगी। चलिए आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ से हम ओके के बटन को प्रेस कर देंगे और फिर वहाँ पर जाकर देखते हैं। जैसे ही ओके के बटन को हम प्रेस करते हैं तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो क्लाइंट चाइल्ड आईडी का कुछ पार्ट आपको दिखाई दे रहा होगा, बाकी ब्लर किया हुआ है, वही आईडी यहाँ पर आपको जो पहले यहाँ पर नॉट अपडेटेड येट शो कर रहा था वो यहाँ पर अपडेटेड होकर आ चुकी है। इसके बाद आपको इसके बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना है और बैंक अकाउंट को वेरीफाई करने के, के बाद आपको चार दस्तावेज अपलोड करने हैं और आवेदन को सेव कर देना है। स्क्रॉल डाउन करके जब नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको do you want to get detail from Janadhar ID and Janadhar member ID, student ID से, यानी बैंक डिटेल को अपडेट करने के लिए आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, या तो जनाधार आईडी से या मेंबर आईडी से। मेंबर आईडी का मतलब स्टूडेंट के नाम से। सबसे पहले हम यस स्टूडेंट, यदि स्टूडेंट के आइकन पर क्लिक करेंगे तो मैं जब इस पर क्लिक कर रहा हूं तो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है स्टूडेंट का नाम तो यहाँ प्रदर्शित कर रहा है, लेकिन उसके नाम से कोई बैंक आईएफएससी कोड नहीं है, बैंक अकाउंट नंबर नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो हम अब दूसरे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फैमिली हेड के नाम पर। ये दूसरा रेडियो बटन आपको दिखाई दे रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे मैंने फैमिली हेड के नाम पर क्लिक किया तो आपको देख रहे हैं उसकी मदर का नाम यहाँ पर आ चुका है। ये बैंक के आईएफएससी कोड आपको कुछ भाग दिखाई दे रहा होगा और बैंक का नाम भी आपको कुछ भाग दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर कुछ भाग उसके अकाउंट नंबर का भी दिखाई दे रहा होगा, बाकी मैंने हाइड कर रखा है। और ब्रांच नेम भी आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर, यानी इस बालिका के जनाधार में उसकी माता का बैंक अकाउंट ही अपडेटेड है, बाकी अन्य अन्य किसी मेंबर का अकाउंट अपडेटेड नहीं है। ये कार्य करने के बाद आपको यहाँ नीचे दिखाई देगा निम्न दस्तावेजों की जांच कर ली गई है, राजश्री योजना के आधार पर आवेदन सही है। यहाँ पर आपको कई दस्तावेज अपलोड करने हैं। वो दस्तावेज क्या हैं, कैसे अपलोड होंगे, मैं आपको यहाँ थोड़ा समझा देता हूँ। यहाँ पहला दस्तावेज दिया गया है PCTS card copy, यानी जो प्रेगनेंसी ट्रैकिंग कार्ड कार्ड है, चाइल्ड ट्रैकिंग कार्ड है, उसकी कॉपी आपको मंगवानी है बालिका के परिवार से। दूसरा है दो बच्चों के जीवित होने का प्रमाण पत्र कि मेरे उनके परिवार में दो से अधिक बच्चे नहीं हैं, ये एक शपथ पत्र उनको स्व घोषणा पत्र देना होगा, वो मंगाना है आपको सिंपल स्टाम्प पेपर पर नोटरी से वेरीफाई करवा के। और तीसरा है जनाधार कार्ड, उसकी फ़ोटो। और चौथा है पेरेंट जीवित हैं या मृत हो गए, इसका प्रमाण पत्र। यानी चार दस्तावेज आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। चार दस्तावेज में से पहला दस्तावेज है जो आपको दिखाई दे रहा है वो है पीसीटीएस कार्ड की फ़ोटो प्रति। दूसरा है दो से अधिक संतान न होने का प्रमाण पत्र। तीसरा है जनाधार कार्ड की फ़ोटो प्रति। और चौथा है माता पिता के जीवित होने का प्रमाण पत्र। ये चारों प्रमाण पत्र आपको स्कैन करके इन चारों की एक ही पीडीएफ बनाकर यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा चूज फाइल का, वहाँ से ले जाकर इसको हम अपलोड करेंगे। मान लीजिए मैं यहाँ पर कोई दस्तावेज चार चारों का बनाकर मैं मान लीजिए ये मेरा बना हुआ है, तो इसको यहाँ पर जब अपलोड करूँगा और ओपन करता हूँ तो वो यहाँ पर प्रदर्शित होने लग जाएगा, आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए यहाँ पर वो दस्तावेज अपलोड होके यहाँ आ चुका है। और इन चारों ऑप्शन पर आपको टिक कर देना है चेकबॉक्स पर क्लिक करके कि मैंने चार दस्तावेज अपलोड कर दिए हैं। यहाँ पर आपको प्रमाणित किया जाता है ये आपके द्वारा जारी प्रमाण पत्र है। और यहाँ आने के बाद आपको एप्लीकेशन को क्या कर देना है, सेव कर देना है। जैसे ही सेव करेंगे, सेव करने के बाद यहाँ से आप उसका प्रिंट ले सकते हैं। अब आपका आवेदन भरने का कार्य यहाँ से पूरा हो चुका है। आवेदन भरने के बाद जो आपके इंचार्ज हैं इस एप्लीकेशन को आपके पीओ तक फॉरवर्ड करेंगे और पीओ तक फॉरवर्ड होने के बाद इंचार्ज का कार्य खत्म हो जाता है। फिर उसके बाद पीओ उस पर कार्रवाई करेंगे। जैसे ही आप आवेदन सेव कर देंगे तो यहाँ पर पहले आपको दो टैब दिखाई दे रहे थे, व्यू फिल का और डिलीट का। अब तीसरा टैब भी ओपन हो जाएगा और तीसरा टैब है लॉक करने का। तो जहाँ से आप लॉक के बटन को प्रेस कर देंगे, लॉक के बटन को प्रेस होने के बाद यानी आपके एंड से ये एप्लीकेशन पीओ को चली जाएगी और डैशबोर्ड काउंट में आपको जहाँ पर पहले विद्यालय द्वारा भेजे गए आवेदन, भरे गए आवेदन एक या दो दिखा रहा था, वहाँ पर लोक आवेदन जीरो दिखा रहा था, तो वहाँ पर लोक आवेदन एक दिखाने लग जाएगा। तो इस प्रकार से संपूर्ण प्रक्रिया है ये। राजश्री का आवेदन आप कैसे करेंगे।
और उसके लिए आपको क्या क्या तैयारी करनी है, किस प्रकार से incharge maping करनी है, incharge maping करने के बाद आपको किन किन सावधानियों को ध्यान में रखना है, ये समस्त डिटेल मैंने आपको समझा दी है। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको रोचक लगी होगी। जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको इसके दिशा निर्देश भी उपलब्ध करवा दूंगा, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी क्या क्या शर्तें हैं उसमें आप अध्ययन कर सकते हैं और उसका अध्ययन करने के बाद ही आप आवेदन भरें। फिर एक नई जानकारी के साथ आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए अनुमति चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत।